हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। जी हाँ दोस्तों, UP scholarship 2024 की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आपके मन में बहुत ज़्यादा डाउट था कि सर किसके के लिए पोर्टल यहाँ पे ओपन हुआ है, क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा कमेंट किया था और यहाँ पे टेलीग्राम पे भी बहुत लोगों ने यहाँ पे एसएमएस करके सर पूछ रहे हैं कि सर कैसे करेंगे संशोधन, क्या अभी पोर्टल ओपन हुआ है कि नहीं, किनके के लिए ओपन ओपन हुआ है, पूरी डिटेल में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप करेक्शन कर सकते हैं और किनके के लिए पोर्टल ओपन हुआ है और आपका पैसा कब तक आपके अकाउंट में आएगा अगर आप करेक्शन कर देते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, एक नोटिस आप आप लोगों ने जब भी स्कॉलरशिप भरते समय एक नोटिस मतलब जारी किया गया था, उसी नोटिस में मतलब दिया गया था कि एक बार फिर मतलब ये केवल एस सी और एस टी के लिए, केवल एस एस सी और एस टी छात्रों के लिए मतलब दो चरण रखा गया था। दो चरण रखा गया था तो पहला चरण तो कंप्लीट हो गया, दूसरा चरण यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो दूसरे चरण का यहाँ पे करेक्शन डेट आप देख सकते हैं कि कब रखा गया है, 26 अप्रैल 2024 से 3 मई 2024 तक। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे त्रुटि आवेदन को छात्रों के स्तर से सही करना, छात्रों में अगर आपने कोई त्रुटि मतलब एरर है जिसके वजह से आपका करंट स्टेटस में कोई दिक्कत है तो आप वहाँ पे सही कर सकते हैं अगर कोई दिक्कत आप में है तो। ये 26 अप्रैल से 3 मई तक कर सकते हैं और वहीं संस्था में अगर 3 मई तक आप करेक्शन करते हैं तो 7 मई तक आप संस्था में जमा कर सक करेंगे। अगर आपने करेक्शन किया, अगर आपने करेक्शन किया तो इसे संस्था में ज़रूर जमा करेंगे। अगर आप करेक्शन कर देते हैं और संस्था में जमा नहीं करते हैं तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा। एक बार फिर मैं बता दें, अगर आपने करेक्शन किया तो इसे संस्था में ज़रूर जमा करेंगे। अगर करेक्शन कर लिया और संस्था में नहीं जमा करते हैं तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा हंड्रेड परसेंट। भले ही आप अगर कैप्चर कोड भी अगर फिल करते हैं तो आपको यहाँ पे मतलब कॉलेज में जमा करना अनिवार्य है, तो इसलिए आप ज़रूर मतलब करेक्शन अगर करेंगे तो कॉलेज में ज़रूर सबमिट करेंगे। तो ये डेट आप कंफर्म कर लीजिए कि आपको 3 मई तक यहाँ पे मिलेगा करेक्शन करने का और 7 मई तक आपको कॉलेज में जमा कर देना है। और किनके के लिए केवल है, एससी और एसटी छात्रों के लिए है। अगर आपको कोई डाउट है, कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है करेक्शन करने में, तो नीचे मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ से मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप मुझसे जो भी जानकारी चाहते हैं पूछ सकते हैं। कोई भी दिक्कत है पर्सनली मुझे मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। यहाँ पे आइए अब चलते हैं एक एक बारी बारी चीज़ों को आप करेक्शन कैसे करेंगे, कैसे करेक्शन पोर्टल आपको कहाँ पे मिलेगा कहाँ पे नहीं, आइए अब जानते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप अब जब भी आप यूपी स्कॉलरशिप लॉगिन करेंगे तो आपको इस तरह आपके ऑफिशियल मतलब आप अपने वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करके और अपना पासवर्ड पासवर्ड और डेट ऑफ बर्थ फिल करके आप यहाँ पे चले आएंगे। ये केवल एस टी और एस सी और एस टी छात्रों के लिए ये ध्यान देंगे, ना कि जनरल ओबीसी छात्र इसमें अभी उनके के लिए कोई अपडेट नहीं है, तो इसलिए उनका स्कॉलरशिप जिनका नहीं आया है तो मुश्किल है आना आगे, लेकिन अभी तक कोई अपडेट नहीं है, केवल एस टी और एस सी छात्रों के लिए है, उनके के लिए बता रहे हैं कैसे करेक्शन करना है। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने जब भी मतलब आप registration number, date of birth और पासवर्ड आप फिल कर लेंगे तो यहाँ पे मतलब आप लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे लॉगिन होने के बाद यहाँ पे जो ऊपर आपका डॉट ये थ्री लाइन डॉट दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखेंगे कोने में थ्री लाइन डॉट यहाँ जो दिख रहा है थ्री लाइन, यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा, कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा, जहाँ पे पूरी तरीके यहाँ पे जो भी आपको दिखाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, चाहे आपका आधार नंबर, जो भी आपने वेरीफाई किया है, सब कुछ डिटेल यहाँ पे देगा। लेकिन यहाँ पे कोई भी ऑप्शन ओपन नहीं होगा ऊपर वाला, केवल एक ही ऑप्शन ओपन होगा, आपको आवेदन पत्र को संशोधित करें। अगर आप में कोई दिक्कत है तो आवेदन पत्र को ज़रूर संशोधित करेंगे। यहाँ पे मतलब कैप्चर को यहाँ पे ज़रूर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद मतलब इस तरह के सामने आपका ओपन हो जाएगा। आप अपना मतलब एक बार ज़रूर स्टेटस चेक कर लेंगे कि आप में क्या शो हो रहा है स्टेटस, करेंट स्टेटस में। करेंट स्टेटस कैसे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे नीचे ही यहाँ पे आपको करेंट स्टेटस देखने को मिल जाएगा। करेंट मतलब चेक करेंट स्टेटस, मतलब यहाँ पे क्या आपको दिक्कत है, जो भी दिक्कत रहेगा आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ओपन होगा, जो भी दिक्कत रहेगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ओपन होगा और इसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। तो जिस स्टूडेंट का मैंने यहाँ पे पिक किया है, यहाँ पे उनका दिखा रहा था block as per marks mismatch fill by college student blocked at per, मतलब जो भी इन्होंने फिल किया था मार्क्स वो मिसमैच था, जिसके वजह से इनका स्टेटस ब्लॉक कर दिया गया था। लेकिन अब इनको सही करने का एक बार फिर से मौका दिया जा रहा है, तो इसलिए आप जब भी यहाँ पे फिल करेंगे मार्क्स सही और सावधानी पूर्वक से फिल करेंगे, क्योंकि कॉलेज को फॉरवर्ड करना रहता है और आपसे आपके जो रिजल्ट रहता है उससे मैच कराना रहता है। तो अगर मैच नहीं होगा तो वो मिसमैच हो जाएगा, जिसके वजह से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो इसलिए सही तरीके से यहाँ पे फिल करेंगे आप। तो देखिए जो भी दिक्कत रहेगा उसके अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे मान लीजिए इनकम डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट, चाहे आपका मार्क्स मिसमैच है, इनरोलमेंट नंबर भरना है, जो भी दिक्कत यहाँ पर रहेगा यहाँ पे शो होगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप भरेंगे। देखिए यहाँ पे ध्यान देंगे, अगर आप एस जी पी ए प्रणाली यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं तो एस जी पी ए में हमेशा मतलब फिल करेंगे नंबर को। और यहाँ पे वार्षिक वार्षिक परीक्षा प्रणाली अगर आपका है तो वार्षिक परीक्षा प्रणाली यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, हमेशा वार्षिक यहाँ पे शिक्षा प्रणाली रहेगा। अगर यहाँ पे सी जी पी ए भरतेंगे, अगर यहाँ पे एस जी पी ए भरेंगे, एस जी पी ए यहाँ पे भरेंगे तो यहाँ सेमेस्टर प्रणाली हो जाएगा। अगर अंक प्रणाली आप चाहेंगे तो अंक में भी, अब अंक में जाएंगे तो यहाँ पे अंक में अगर चाहेंगे तो यहाँ पे अंक आ जाएगा, यहाँ सी जी पी ए की जगह अंक प्रणाली आ जाएगा और ये वार्षिक ही रहेगा। तब ये हमेशा लगभग यहाँ पे 99% में आपको मैं बता दूं यहाँ पे वार्षिक ही रहेगा। और यहाँ पे C G P S G P A अंक प्रणाली या प्रमोटेड विथ बैक अगर आपका है तो वहाँ पे सही करके आप अपना मार्क्स भर लेंगे। देखिए यहाँ पे इनका nine eight point nine four था और टेन यहाँ पे था, ये तो टेन सही है, एट पॉइंट नाइन फोर था जिसके वजह से इनका दिक्कत हुआ था। ये सही करने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने इनका सही किया है तो एट पॉइंट टू नाइन हो गया है, एट पॉइंट टू नाइन। और यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर भरना बहुत ही ज़रूरी है। एट नंबर पे आप ध्यान देंगे दोस्तों कि यहाँ पे एट नंबर पे जो भी आपको दिख रहा है ये इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे भरना। बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर हमको भरना है, तो एट नंबर पे भरना हमको इनरोलमेंट नंबर। वो भी कौन स्टूडेंट भरेगा, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो तो यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर नहीं भरेंगे। सेकेंड ईयर के अगर स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर भरेंगे। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे अपना जो भी आपको पंज जो भी आपका बोर्ड में पंजी क्रमांक है या वर्तमान पाठ्यक्रम अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कोई है तो यहाँ पे फिल कर देंगे। कॉलेज के अकॉर्डिंग जो नोटिस वो निकालेंगे उसके अकॉर्डिंग, नहीं तो ब्लैंक ही रहता है। मैक्सिमम केस में यहाँ पे ब्लैंक ही रहता है इनरोलमेंट नंबर कि आपको फर्स्ट ईयर में इनरोलमेंट नंबर नहीं प्राप्त होता है, सेकेंड ईयर में आपको इनरोलमेंट नंबर प्राप्त होता है, जिसके वजह से सेकेंड ईयर में यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर भरा जाता है, नहीं तो फर्स्ट ईयर तक, फर्स्ट ईयर में रजिस्ट्रेशन नंबर ही यहाँ पे फिल होता है। अगर आपने सब कुछ यहाँ पे फिल कर दिया सही सही, तब जाके आपको यहाँ पे नीचे कैप्चर कोड भरना है। नीचे कैप्चर कोड भर के और यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा और इस तरह का ऑप्शन आएगा और आप अब इसके बाद आप क्या करेंगे, अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करेंगे। देखिए दोस्तों इस तरह का ऑप्शन आएगा, कैसे अब आएंगे अपने होम पेज पे, तो यहाँ पे जब भी आप आएंगे तो होम यहाँ पे देखिए होम घर, घर जैसा यहाँ पे आपको बना दिखेगा ये वाला ऑप्शन, और यहाँ पे क्लिक करते ही होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद आपको क्या करना होगा, देखिए अगर जब तक आप संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट नहीं किए हैं तब इस ऑप्शन को कई बार ओपन कर सकते हैं। अगर इस वाले ऑप्शन को एक बार भी प्रिंट अगर कर दिए, अगर एक बार भी इस ऑप्शन को प्रिंट कर दिए कर देंगे तो तब ये वाला ऑप्शन आपका ऊपर वाला ऑप्शन ये लॉक हो जाएगा आवेदन पत्र संशोधित करने का। तो इसलिए ध्यानपूर्वक आप अगर सब कुछ सही है तभी आप प्रिंट करेंगे और इसे कॉलेज में ज़रूर जमा करेंगे। प्रिंट करेंगे तो आपके सामने तीन पेज का, आपके सामने तीन पेज का मतलब आपके कॉपी आएगा, जिसमें सभी डॉक्यूमेंट जो फर्स्ट टाइम आप डॉक्यूमेंट लगाकर कॉलेज में सबमिट किए थे, ठीक उसी प्रकार इस बार भी आपको कॉलेज में सबमिट करना है करेक्शन के समय। I hope, आशा करते हैं कि आप सब कुछ समझ गए होंगे। देखिए दोस्तों, आपको बारी बारी से मैंने एक एक स्टेप को समझाया है। ये केवल एस टी और एस सी और एस टी छात्रों के लिए और जनरल ओबीसी वालों के लिए अभी कुछ नहीं है। और अगर आपने संशोधित कर दिया तो ये सब अपडेट आपको कब तक होगा और आपके अकाउंट में पैसा कब तक आएगा, तो देख सकते हैं 28 जून 2024 तक आपके अकाउंट में धनराशि को पैसा दिया जाएगा। यहाँ पे डेट दिया गया है। और आपका जब भी मतलब जब आप कॉलेज में जमा कर देंगे 7 मई तक, उसके बाद आपको 14 जून तक, 14 जून तक आपके मतलब जो भी आपके स्टेटस हैं वह वेरीफाई होने लगेंगे, चाहे बैंक से हो चाहे डिस्ट्रिक्ट से हो, आपके वेरीफाई होने लगेंगे। और 18 जून के बाद आपके मतलब जो भी N P C I digital signature है वो भी सत्यापित हो जाएगा। आप देखेंगे बहुत से लोगों का ये मतलब अभी सत्यापित नहीं हुआ होगा, लेकिन हो जाएगा, इसमें घबराने वाली बात नहीं है। पहले चरण में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिला है। एस टी एस सी वालों के लिए उनको मिल सकता है, लेकिन जनरल ओबीसी वालों के लिए अभी कोई न्यूज़ नहीं है। तो कैसा लगा इस वीडियो को हमको ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर कोई दिक्कत परेशानी हो तो टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ से ज्वाइन करके मुझे पर्सनली मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।